फाइनेंशियल मार्केट के अंदर अपना स्टॉप लॉस हिट करवाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अक्सर आप लोगों ने ये नोट किया होगा कि जब आप टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और परफेक्ट एनालिसिस करने के बावजूद आपका स्टॉप लॉस जो है वो हिट हो जाता है, तो मुबारक हो, आप लोग stop loss hunting के शिकार हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन स्टेप्स बताऊंगा कि बेसिकली stop loss hunting होती क्या है, ये किस तरीके से वर्क करती है, ये कहाँ कहाँ पर इसके जोन्स पाए जाते हैं और एंड पर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इनके ट्रैप से जो है वो बच सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो रिक्वेस्ट ये है, अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोज़ में हम आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कर सकें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब stop loss hunting होती क्या है, ये नाम से ही वाज़ेह है। जब लोगों के स्टॉप लॉस हंट होते हैं उसको हम कहते हैं stop loss hunting. अब इसको थोड़ा सा मैं मिसाल देकर समझाना चाहूँगा कि मान लीजिए कि मार्केट एक बाय साइड के ट्रेंड पर चल रही है और मार्केट के अंदर 50 ही बायर्स हैं और 50 ही सेलर्स हैं। मार्केट क्या करेगी, ना तो वो ऊपर जाएगी और ना ही वो नीचे जाएगी, मार्केट एक रेंज में घूमती रहेगी। क्योंकि मार्केट के अंदर बेसिकली होता क्या है कि जब बायर्स और सेलर्स की आपस में लड़ाई होती है तो उसी बेस के ऊपर मार्केट जो है वो मूव करती है। अब होगा क्या कि अगर 50 बायर्स हैं और 50 ही सेलर्स हैं तो मार्केट मेकर्स क्या करेंगे, एक ऐसी कंडीशन तैयार करेंगे कि मार्केट के अंदर जो बायर्स हैं वो सेल साइड की तरफ कन्वर्ट हो जाएं और फिर हम उसको जो है वो हंट कर कर मार्केट की अपनी असल ट्रेंड के बेस के ऊपर मार्केट को पुश करवाएं। क्लियर है। मिसाल के तौर पर अगर 50 बायर्स हैं और 50 ही सेलर्स हैं तो मार्केट में थोड़ा सा एक पैटर्न ऐसा तैयार किया जाएगा जिसको हम कहते हैं शॉर्ट टर्म ट्रेंड में। मार्केट के अंदर एक रिवर्सल बन चुका है, मार्केट के अंदर एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो जो बायर्स होंगे, जिन्होंने बायर्स की पोजीशन ओपन की होगी, वो सिंपल जो है वो कन्वर्ट होकर सेल साइड की तरफ आ जाएंगे और फिर मार्केट मेकर्स उनके स्टॉप लॉस हंट करके अपनी डायरेक्शन जो है वो कंटिन्यू रखेंगे। यहाँ तक आपकी बात क्लियर होगी कि stop loss hunting होती क्या है और ये कैसे वर्क करती है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ कि बेसिकली ये कहाँ कहाँ पर पाई जाती है। तो मैं आपको इन सिंपल वर्ड्स में बता देता हूँ कि मार्केट के जो ये ट्रैप्स होते हैं ये पाए जाते हैं बिल्कुल इजी और सिंपल जगह पर। जैसा कि आप लोगों रिटेलर्स हैं, आप लोगों ने अक्सर नोट किया होगा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट मूव करती है। आप लोगों को ये हर चीज़ पता होगी कि support, resistance, trend line, breakout, यहाँ पर मार्केट जो है वो मूव करती है ईजी वे के अंदर और इसको हम कहते हैं प्राइस एक्शन। क्लियर है। अब देखा होगा आपने आपके सामने यहाँ पर मैंने एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क की हुई है। अब बेसिकली हुआ क्या है यहाँ पर कि मार्केट जैसे ही यहाँ पर सपोर्ट क्रिएट की है मार्केट ने, लोगों ने यहाँ पर जैसे ही सपोर्ट ब्रेक हुई मार्केट में लोगों ने ये देखा कि यार एक पहली बात तो ये कि ट्रेंड जो है वो अप साइड का था, मार्केट बहुत ज़्यादा जो है वो ऊपर की तरफ जा रही थी। अब होगा क्या कि मार्केट कुछ ना कुछ रिट्रेसमेंट लेगी, तो वो मार्केट ने क्या किया कि आपके सामने जो सेलर्स के लिए एक कंडीशन तैयार की कि बेसिकली यहाँ पर अब दो चीज़ें हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दो चीज़ें इस तरीके से हैं कि सबसे पहली चीज़ मैं आपको मार्क कर देता हूँ कि यहाँ से इस तरीके से बेसिकली हुआ क्या है कि यहाँ से यहाँ तक आप देखें तो ये एक कंडीशन तैयार की गई पहले बायर साइड के लिए, ठीक है। अब जो लोग इस कैंडल के ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड ली है वो बायर साइड की तरफ ट्रेड ली है। अब हुआ क्या है कि मार्केट ने पूरी की पूरी कैंडल जो है वो डंप्ड कर दी है, क्लियर है। फिर हुआ क्या है कि मार्केट डाउन साइड की तरफ आई है और फिर सपोर्ट को जो है वो एक हैवी कैंडल ने जो है वो ब्रेकआउट कर दिया है। जैसे ही ब्रेकआउट हुआ है तो जो लोग लालची लोग होते हैं या जो लोग जिनके दरमियान में पेशेंस नहीं होता वो क्या करते हैं, इस बेस के चलती हुई कैंडल के ऊपर ही जो है वो सेल साइड की एंट्री प्लेस कर देते हैं। मिसाल के तौर पर वो यहाँ पर सेल की एंट्री प्लेस करते हैं, अपना स्टॉप लॉस जो है वो या तो यहाँ पर रखेंगे इस वाले कैंडल की विक के ऊपर, या वो क्या करेंगे ये पिछली वाली कैंडल की विक के ऊपर जो है वो अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। क्लियर है। ये अक्सर आप लोगों ने भी किया होगा और आप लोगों ने स्टार्टिंग बेस के ऊपर इसको नोट भी किया होगा। अब होता क्या है कि मार्केट ने क्या किया, यहाँ से नीचे तो गई, कुछ उनको प्रॉफिट दिया, लेकिन फिर हुआ क्या कि मार्केट जो वो रिवर्स हो गई। अब बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो लोग थोड़े सियाने बनते हैं या जो लोग जो है कि ये कहते हैं कि हम रीटेस्ट के ऊपर ट्रेड करेंगे, वो क्या करते हैं, वो इसके रीटेस्ट के ऊपर मिसाल के तौर पर अब ये ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ से आप हिसाब लगा लें कि ये ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पर ही रीटेस्ट बनता है, जो कि पिछली यानी कि हमें जो बताया गया है कि जो हमारे इंस्टाग्राम सोशल मीडिया गुरुज़ हैं वो हमें ये कहते हैं कि support become resistance, resistance become support. तो जैसे ही ये सपोर्ट ब्रेक हुई तो ये हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगी ऑब्वियसली। तो यहाँ पर बहुत सारे सेलर्स जो हैं वो अगेन इसके ऊपर एंटर हो गए और मार्केट ने इनको यही शो करवाया कि मैं नीचे जा रही हूँ, लेकिन फिर हुआ क्या, मार्केट ने जो है वो अपना पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो है वो ब्रेकआउट कर दिया। क्लियर है। ये इस तरीके से पाया जाता है आपकी ईजी और सिंपल जोन्स में, जहाँ पर सपोर्ट, ट्रेंड लाइन, रेजिस्टेंस इस तरह के एरियाज में ये इजीली अवेलेबल होता है। क्लियर है। यहाँ तक आपको बात पता चलेगी कि बेसिकली किस तरीके से मूव होता है। अब मैं आपको थोड़ा सा ट्रेंड लाइन की एग्जांपल भी दे देता हूँ। यहाँ ट्रेंड लाइन की अगर हम बात करें तो आपके सामने ये एक ट्रेंड लाइन मूव कर रही थी। मार्केट ने क्या किया, यहाँ से एक हायर हाई लोअर लो इस तरीके से एक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हुए जा रही थी। अब हर बंदा ये देख रहा था कि ये कितनी बार मार्केट जो है इसके ट्रेंड लाइन को वो सपोर्ट कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि एक ये वैलिड ट्रेंड लाइन है और मार्केट जो है वो यहाँ से बुलिश साइड की तरफ जो है वो मूव कर सकती है। ठीक है। अब हुआ क्या है कि मार्केट ने यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने जो है वो बाय साइड की एंट्री ली है इस वाले ट्रेंड लाइन को बेस करते हुए। क्लियर है। फिर हुआ क्या कि मार्केट ने जो है वो यहाँ पर एक सेल साइड की तरफ फेक आउट दिया। ठीक है, इसको हम फेक आउट भी कहते हैं stop loss hunting को। जैसे हुआ क्या कि यहाँ पर बाय साइड की लोगों के स्टॉप लॉस हिट हुए, इस ट्रेंड लाइन को देखते हुए जो इम्पेशंस लोग थे उन्होंने बाय साइड की एंट्री क्लोज की और फिर सेल साइड की एंट्री जो है वो ओपन कर ली। अब हुआ क्या कि दोबारा फिर वही सीन है कि मार्केट में यहाँ पर जिन लोगों के स्टॉप लॉस लगे हुए थे, अब यहाँ पर हुआ क्या कि मार्केट ने इन सभी के स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ से हिट किए और फिर उसके बाद फेक आउट देकर मार्केट ओवरऑल जो है अपने प्रीवियसली स्ट्रक्चर को भी इसने यहाँ से ब्रेक आउट कर दिया। क्लियर है। तो इस तरीके से बेसिकली ये जोन्स पाए जाते हैं और इस तरीके से बेसिकली ये मूव होती है stop loss hunting. यहाँ तक आप लोगों को बात क्लियर हो चुकी। अगर आप लोगों को यहाँ पर कोई बात समझ में नहीं लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोग ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं कि बेसिकली ये है क्या चीज़ें, तो मेरा टेक्निकल एनालिसिस कोर्स है, सिर्फ और सिर्फ अठारह डॉलर में आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाएंगी। आप मुझे सिर्फ व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कीजिए, इंशाल्लाह आपको जो है वो एक अच्छी चीज़ फराहम की जाएगी फॉर एडवांस लेवल के लिए। क्लियर है? अब यहाँ तक हमारे दो टॉपिक क्लियर हो चुके हैं। अब हमारा तीसरा टॉपिक है जी कि हमने किस तरीके से इसको अवॉइड करना है, इन ट्रैप से बचना किस तरीके से है। तो इन सिंपल वर्ड्स में अगर आप लोगों का ट्रेंड बुलिश है तो आपका stop loss hunting down side की तरफ मिलेगी आपको। क्लियर है? अगर आपका ट्रेंड वो बेरिश है तो आपकी stop loss hunting, आपके ट्रैप्स जो है या फेक आउट जो है वो आपके बाय साइड की तरफ मिलेंगे। मिसाल के तौर पर आपके सामने ये चीज़ें मैंने बताई हैं कि ये हमारा ट्रेंड आप देख सकते हैं कि ओवरऑल एक बड़ा मूव आया है, उसके बाद मार्केट एक रेंज करती है, रेंज में मार्केट दोबारा तैयार होती है अपनी स्पेसिफिक डायरेक्शन की तरफ, यानी कि ट्रेंड कंटिन्यू करने की तरफ जाती है। और उसके लिए मार्केट को ज़रूरी है कि पहले वो ट्रैप्स करे लोगों को, लोगों के स्टॉप लॉस ले, उसके बाद ऊपर की तरफ जाए। अब हमने ट्रेंड देखना है, ट्रेंड हमारा बुलिश ही है। फिर उसके बाद हमने आपको बताया कि ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस और ट्रेंड लाइन पे हमारी ये चीज़ें पाई जाती हैं। और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कभी बनती है जब मार्केट के अंदर रेंज होती है। अब आप ये सारे टॉपिक्स को जो है वो कवर अप करें, कंबाइन करें, आपको ये चीज़ें समझ में आनी शुरू हो जाएंगी। अब हुआ क्या है कि बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने एक सपोर्ट फॉर्म क्रिएट की है, उसके बाद ये रेजिस्टेंस है। तो मार्केट ने क्या किया, ये इस तरीके से सपोर्ट पे मार्केट ने इसको टच किया, उसके बाद ऊपर गई, रिजेक्शन दी, लोगों ने यहाँ पर एंट्री की, उसके बाद यहाँ पर जो है लोगों ने ट्रेड की और स्टॉप लॉस जो है वो हंट हुआ। अब आप लोगों ने करना क्या है, अगर आप लोगों के सामने ट्रेंड बुलिश का है तो आपने ये वाली चीज़ से अवॉइड करना है। क्लियर है? जितना नीचे से आपको बाय साइड की तरफ मिले आपने उस तरफ प्ले करना है, या जितने नीचे से या जितना ऊपर से आपको सेल साइड की तरफ मिले आपने तब प्ले करना है फॉर सेल ट्रेंड की तरफ, और अगर बाय की तरफ है तो बाय साइड की तरफ आपने नीचे से ट्रेंड की तरफ बैठना है। ट्रेंड इज़ माय फ्रेंड, तो मेरा भाई ट्रेंड के साथ चलना है। अब होता क्या है, यहाँ पर मोस्टली ये फेक आउट पाए जाते हैं उस जगह पर जहाँ पर इक्वल हाइज या इक्वल लोज होते हैं। क्लियर है? अब यहाँ पे मिसाल के तौर पर आप देख लें कि यहाँ पर ये इक्वल लोज हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। अब यहाँ पर इक्वल लोज हैं और ऊपर की जानिब अगर हम देखें तो यहाँ पर इक्वल हाइज नहीं है, एक ये, ये लो है, हाई है, सॉरी ये हाई है, फिर उसके बाद ये हाई है। तो जहाँ पर इक्वल लोज पाए जाएंगे ट्रेंड के बेस के ऊपर, वहाँ पर आपका जो है वो ट्रैप होगा। अगर आप लोगों के इक्वल हाइज नहीं है तो वहाँ पर होगा क्या कि मार्केट जो है वो उसके डायरेक्शन की तरफ जो है वो नहीं जाएगी। तो यहाँ पर आपने हमेशा याद रखना है। अब हुआ क्या है कि बेसिकली मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ये किस तरीके से ब्रेकआउट स्ट्रेटजी किस तरीके से वर्क करती है। अगर मार्केट यहाँ पर आपकी सपोर्ट पर आती है और यहाँ पर कुछ ना कुछ रेंज करती है और उसके बाद ब्रेक करती है तो फिर वो एक वैलिड स्ट्रक्चर माना जाता है। और उसके बाद भी यही कंडीशन होती है कि आपकी रीटेस्ट करे और फिर नीचे की तरफ आए। क्लियर है? और उसमें हमेशा याद रखें कि पहले अपना ट्रेंड देखना है। अगर ट्रेंड बुलिश है तो आप सेल की तरफ ना बैठें, अगर ट्रेंड बेरिश है तो फिर आप बाइक की तरफ ना बैठें। क्लियर है?
ये सारी चीज़ें जो है मैंने आप लोगों को बताई हुई हैं, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पर आप देखें, अब आप लेकिन इस पर ट्रेड कैसे करनी है फॉर बाय साइड की तरफ। पहली चीज़, अगर आप लोग यहाँ पर फेक आउट के ऊपर ट्रेड नहीं करते, किसी तरीके से ट्रेड नहीं करते, तो आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले अपनी जो सप-, अपनी रेजिस्टेंस होगी वहाँ पर आपने देखना है कि मार्केट किस तरीके से मूव करती है। रेजिस्टेंस के ऊपर अब होगा क्या कि मार्केट लोगों को दोबारा ट्रैप करेगी कि मैं जो हूँ अब सेल साइड की तरफ जाने के लिए तैयार हूँ। तो होता क्या है, आपके सामने मार्केट यहाँ से रिजेक्शन देती है और फिर यहाँ से अगेन जो है मार्केट बाय साइड की तरफ चल जाती है। अब यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस एक्शन भी जो है वो वर्क करता है। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक ट्रेंड लाइन जो है वो मार्क कर देता हूँ। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर भी आप ट्रेड ले सकते हैं, जैसा कि आप लोगों को बताया है। अब होगा क्या कि मार्केट जो है वो इस तरीके से यहाँ पर ट्रेड फिर जैसे ही मार्केट पहले इस वाले को डिलीट करते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब यहाँ पर होता क्या है कि मार्केट ने इस वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया, ऊपर गई, यहाँ से रिजेक्शन ली, उसके बाद जो है वो रिटेस्ट किया। क्लियर है। अब ये तो हमारे पास एक सिंपल प्राइस एक्शन है, आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आपने यहाँ पर ट्रेड नहीं करनी। मैं सिर्फ आपको एक तरीकाकार बता रहा हूँ। क्लियर है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आपने ये देखना है कि आपका सबसे पहले ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो, यानी कि मार्केट आपका स्ट्रक्चर ब्रेक करे। ब्रेक करने के बाद आपको जो है एक बड़ा मूव देने के बाद एक रीटेस्ट करे। अब ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, एक रीटेस्ट हुआ, यानी कि support become resistance, resistance become support. अब ये रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट बन गई है। उसके बाद मार्केट ऊपर गई, ऊपर जाने के बाद एक बड़ा मूव अगेन हमें देखने को मिला, यानी कि दोबारा मार्केट ने रेंज की और यहाँ पर मार्केट ने ये शो करवाया कि अब मार्केट जो है वो डाउन साइड की तरफ जाएगी। फिर उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पर अपना जो है एक ऑर्डर ब्लॉक होता है या फेयर वैल्यू गैप होता है, वो आप लोगों को ऑलरेडी अंदाज़ा होगा। अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं मेरा कोर्स में आपको ये सारी चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल हो जाएंगी। क्लियर है। फिर आपने क्या करना है, इसके ऑर्डर ब्लॉक के ऊपर जो है वो आपने ट्रेड प्लेस करनी है और आपका स्टॉप लॉस भी इससे छोटा हो जाएगा। ठीक है, आपने यहाँ पर स्टॉप लॉस अपना जो है वो इस वाले जोन के जो कैंडल है इसके नीचे रख लेना है, क्योंकि मार्केट अगर इस वाले जोन को दोबारा ब्रेक करती है तो इसका मतलब ये है कि मार्केट का ये अगेन ये फेक आउट है और फिर मार्केट जो है दोबारा डाउन साइड की तरफ हो जा सकती है। फिर मार्केट में कंडीशन क्या होती है कि मार्केट जो है वो चौपी हो जाती है, यानी कि ना उसके हाई का पता होता है ना उसके लो का पता होता है। तो मार्केट में फिर इस तरह की कंडीशन के अंदर आपको अवॉइड करना चाहिए। क्लियर है। फिर आप लोग यहाँ पर अब ट्रेड करेंगे, जैसे ही आप लोग यहाँ पर ट्रेड करेंगे आपकी ट्रेड जो है वो हिट होगी प्रॉफिट के साथ। फिर आप ये देख सकते हैं कि मार्केट में बड़ा मूव आया है और फिर उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि मार्केट अपने उस वाले जोन के अंदर वापस नहीं आई और फिर ये देखिए कि मार्केट यहाँ से जो है वो किस तरीके से मूव की है और अच्छा खासा मार्केट ने यहाँ पर मूव दिया है। तो इस तरीके से बेसिकली ये सारी चीज़ें वर्क करती हैं और stop loss hunting होती है। आपने ये सारी चीज़ें को कंबाइन, कंबाइन करते हुए, ट्रेंड बेस को कंबाइन करते हुए, अपने फेक आउट से बचते हुए ट्रेड लेनी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड कर दी हैं। अगर आपको ये वीडियो के अंदर किसी भी किस्म की समझ नहीं लगी या आप बाय साइड या सेल साइड की तरफ थोड़ा कन्फ्यूज़ हैं तो मुझसे व्हाट्सएप के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई, पसंद आई, तो आप लोग इस पर कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कीजिएगा। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।